साथियों, स्कील और इकोसिस्टिम से मिलकर आज नए भारत की नीव रख रहे हैं। स्टार्ट अप इंडिया की सफलता हमारे सामने हैं। आज भारत के स्टार्ट अप्स पूरी दुनिया में पहचान बना रहे हैं। हमारे यूनिकॉर्ण्स की संख्या अब रिकॉर्ड बना रही हैं। कोरोना के कठील समय के बाद हमारी अर्थ वबस्ता ने जितनी तेजी से वापसी की है। उससे पूरा विश्व भारत को लेकर आशा से भरा हुआ है। अभी हाल में एक विश्व संख्या ने भी कहा है कि भारत फिर दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ने वाली अर्थ वबस्ता बढने जा रहा है। मुझे भी स्वास हैं गुजरात राष्ट निर्मान के अपने प्रयासों में हमेशा की तरह सर्वस्रेष्ट रहेगा, सर्वस्रेष्ट करेगा। अब तो भुपेंदर भाई पटल जी और उनकी पूरी टीम एक नई उर्जा के साथ गुजरात की प्रगति के इस मिशन में जुट गए हैं। साथियों, वैसे भुपेंदर भाई के नेत्रूतों में नई सरकार मनने के बाद, आज पहली बार मुझे इतने विस्तार से गुजरात के लोगों को संबोधित करने का अवसर मिला है। एक साथी कार्यकरता की रूप में भुपेंदर भाई से मेरा परिचय पचीस वर्थ से भी ज्यादा का है। ये हम सभी के लिए बहुत गवरों की बात है कि बुपेंदर भाई एक ऐसे मुख्यमंत्री है जो टेक्नोलोजी के भी जानकार है और जमीन से भी उतना ही जुड़े हुए है। अलग-अलग स्तर पर काम करने का उनका अनुभाव गुजरात के विकास में बहुत काम आने वाला है। कभी एक छोटी सी मुनिसिपालिटी नगरपालिका के सदस्या, फिर नगलपालिका के अध्यक्षर, फिर अमदाबाद महानगर के कॉर्पोरेटर, फिर अमदाबाद महानगर पालिका के स्टैंडिंग कमिंटी के चैर्मेन, फिर आउड़ा जेसी प्रतिष्टित संस्तान के चेर्मेन करीब करीब पचीस वर्सों तक अखंड रूप से उन्होंने ग्रास्ट रूट, शासन, प्रसासन को देखा है, परखा है, उसका नेत्रुत्व किया है। साथियों, आज हर गुजराती को इस बात का भी गर्व होता है, कि इतने लंबे समय तक सार्व जनिक जीवन में रहने के बावजूद, इतने बड़े पदों पर रहने के बाद भी, पचीस साल तक कार्य करने के बाद भी, भुपेंदर भाई के खाते में कोई विवाद नहीं ह भुपेंदर भाई, बहुती कम बोलते हैं, लेकिन कार्य में कभी कोई कमी नहीं आने देते एक साइलेंस वर्कर की तरह, एक मुख सेवक की तरह, काम करना उनकी कारिशाली का हिस्सा है बहुत कम हैं लोगों को ये भी पता होगा, कि बुपेंदर भाई का परिवार हमेशा से आध्यात्म के परती समर्पित रहा है उनके पिता जी आध्यात्मिक शेत्र से जुड़े रहे हैं मेरा विश्वास है, ऐसे उत्तम समस्कार वाले भुपेंदर भाई के नेत्रूत में गुजरात चौत अरफा विकास करेगा